Hello friends, welcome to our channel Hamari Apni Pathshala. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं जापान से बहुत ही एक करंट न्यूज़, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कई एस्पेक्ट्स में, इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स में, पॉलिटिकल एस्पेक्ट्स में, जो कि आने वाले एग्ज़ाम में आने के बहुत ज़्यादा पूछे जाने के चांसेस हैं। इंटरव्यू पॉइंट ऑफ इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं। इससे पहले आपने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक और सब्सक्राइब करें और इसको शेयर करें। Shinzo Abe Japan PM resign for health reason. Japan के प्रधानमंत्री shinzo abe ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है किसी स्वास्थ्य कारण की वजह से। कल उन्होंने ऐसा कल उन्होंने अपना इस्तीफा दिया। Last year he became the Japan longest serving prime minister. पिछले साल वो जापान के अब तक के सबसे ज़्यादा समय तक रहे प्रधानमंत्री बने थे और वो अभी इस पोस्ट पे हैं क्योंकि जब तक उनका कोई उत्तराधिकारी ये पोस्ट नहीं संभाल लेता, ये पद नहीं संभालता, तब तक वो अभी इस पोस्ट पर है, पर वो उन्होंने अपना इस्तीफ़ा अनाउंस कर दिया है। वो अब तक के सबसे लंबे कार्यकाल तक प्रधानमंत्री पद पे बने हुए थे। जो कार्यकाल उनका था वो था, जैसे फर्स्ट टर्म था उनका 2006 से 2007 तक, दूसरा 2012 से 14, तीसरा 14 से 17 और 17 से अभी तक चौथे में थे वो। shinzo abe के इस्तीफे के साथ abenomics युग का अंत, जरूरी नहीं आने वाले से जारी रखें, ऐसा आज के पेपर में ये आ, पेपर में आया था। और इस बात का बहुत ही ज़्यादा महत्व है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसमें कुछ चार पॉइंट्स हैं जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस पेपर कट में हैं, ठीक है। इसको हम आगे देखेंगे। इसमें जो सबसे पहले चीज़ हम देखेंगे कि जो इनका आने वाला उत्तराधिकारी है उस रेस में जो पीएम बन सकते हैं जापान के, उस रेस में सबसे आगे हैं इशिबा, जो कि पूर्व रक्षा मंत्री रहे हैं जापान के। दूसरा है तारो कोनो, जो कि अभी रक्षा मंत्री है जापान के। और तीसरा है किशिदा, जो कि पूर्व विदेश मंत्री रहे हैं वहाँ के। तो चलिए अब चारों पॉइंट्स को देखते हैं। तो पॉइंट्स ये था, the most highlighting thing here is that now their successor may change the monetary policy of Japan with China. यहाँ पे सबसे ज़्यादा हाईलाइटिंग थिंग यहाँ पे ये है, जो सबसे ज़्यादा कयास लगाया जा रहा है कि चर्चा में है कि जो उनका उत्तराधिक उत्तराधिकारी होगा, अब वो उनका ये जो मॉनेटरी पॉलिसी है, जो मौद्रिक उनका नीति है, उसको अब जापान चाइना के साथ शायद कंटिन्यू ना रखे, उसको बदल दे। In 2012 after he became PM again for strengthening their economy economy he changes the monetary policy unexpectedly and make treasury policy और fiscal policy more flexible. This change is called Abenomics. 2012 में जब वो प्रधानमंत्री दोबारा से बने थे तो इकोनॉमी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, मजबूत करने के लिए उन्होंने मॉनेटरी पॉलिसी मॉनेटरी पॉलिसी में बहुत ही अनएक्सपेक्टेड बदलाव किए तथा राजकीय राजकीय कोष नीति में भी को भी लचीला बनाया। इसी को abenomics कहते हैं।
इशिबा जो प्रधानमंत्री, जो अभी वहाँ के रक्षा मंत्री हैं, सॉरी जो फॉर्मर रक्षा मंत्री वहाँ के रहे हैं इससे पहले जापान के, his economic policy is more populist populist than Abe. उनका जो आर्थिक नीति है वो आबे जी के नीति से ज़्यादा लोकवादी है, ज़्यादा पॉपुलर है। He will continue the Abe's effort to maintain the relation with China. अगर वो जापान के प्रधानमंत्री बनते हैं तो वो आबे की नीति, जो उन आबे की कोशिशें थी चाइना के साथ रिलेशन बनाए रखने की, वो इसको कंटिन्यू रखेंगे। अगला है तारो कोनो, ये अभी करंट डिफेंस मिनिस्टर है वहाँ के जापान के, और ये जो है सो फाइव आइज इंटेलिजेंस अलायंस के साथ काम करना चाहते हैं, जो कि है Australia, Canada, New Zealand, UK, America, इनके साथ मिलकर ये काम करना चाहते हैं। इनका थोड़ा सा अलग सोच है, इनके इनकी इस सोच के से कयास लगाया जा रहा है कि ये जो है सो चाइना पे दबाव बनाना चाहते हैं। अब देखते हैं what is Abenomics. Abenomics क्या है? The Abenomics programme is the set of policy that Mister Abe came up with when he came in to power in 2012। जब प्रधानमंत्री मिस्टर आबे 2012 में प्रधानमंत्री बने थे तो ये Abenomics एक प्रोग्राम को उन्होंने लाया था। His plan was to jump start Japan's economy out of two decades. जो दो दशक से जापान की इकोनॉमी थी उसमें वो ये एक उछाल लाना चाहते थे, जो कि लगभग दो दशकों से काफ़ी स्थिर थी। The three arrows of Abenomics, जो तीन मेन इसके पॉइंट्स थे Abenomics के, वो हैं, एक तो है मॉनेटरी पॉलिसी, दूसरा फिस्कल स्टिमुलस और तीसरा है स्ट्रक्चरल रिफॉर्म, या फिर इसको इकोनॉमिक ग्रोथ भी कह सकते हैं। तो देखते हैं मॉनेटरी पॉलिसी में क्या था। Japan's hyper easy monetary policy in the form of negative short terms interest rates was put in place to make it cheaper for consumers and companies to borrow the borrow money and spend. Monetary policy के अंदर जापान अपनी मॉनेटरी पॉलिसी को बहुत ही आसान बनाना चाहता था ताकि जो कंज्यूमर हैं और जो कंपनी, जो ग्राहक और कंपनी है, उनको पैसे के लेन देन में और खर्च करने में मतलब आसानी हो, इसलिए मॉनेटरी पॉलिसी को लाया गया और इसको आसान बनाया गया था। Fiscal stimulus, pumping money into the economy, which means the government is spending more money on things like infrastructure और giving financial incentives to company like tax breaks. Pumping money into the economy का मतलब है कि uh, पैसे को इकोनॉमी uh, उछाल uh, के लिए इस्तेमाल किया गया, जिसको कि गवर्नमेंट ने मनी को, पैसे को इंफ्रास्ट्रक्चर में खर्च किया और कंपनीज़ को financial incentives like tax breaks, tax में रियायत दी। और तीसरा है structural reform, corporate reforms adding more women into the work place workforce, labour liberalisation and allowing more migrant into the workforce to help ease labour pressure and add to the economic growth. इस स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स के अंदर उन्होंने कॉर्पोरेट रिफॉर्म्स को पे ध्यान दिया, फिर वुमेन को भी, आ, महिलाओं को भी वर्क में काम पे लगाया, फिर लेबर पे भी बहुत, लेबर लिबराइजेशन पे भी बहुत ध्यान दिया और माइग्रेंट्स को उन्होंने बहुत ही आसान, allowing more migrants into the workforce, और उन्होंने जो माइग्रेंट्स थे उनको ज़्यादा से ज़्यादा काम पर लगाया टू हेल्प, ताकि लेबर प्रेशर को कम किया जा सके और इकोनॉमिक ग्रोथ भी किया साथ साथ। हालांकि इस इन तीनों एस्पेक्ट्स में अगर देखा जाए, इन तीनों उनके जो एरोज थे, इसमें से दो जो मॉनेटरी पॉलिसी और फिजिकल स्टिमुलस था, ये काफ़ी हद तक सक्सेसफुल रहा, पर तीसरा जो उनका स्ट्रक्चरल या इकोनॉमिक ग्रोथ का जो एरो था वो उतना सक्सेसफुल नहीं रहा जितना कि बाकी दोनों रहा था। Abe's tenure will particularly be known for aggressive economic policy known as Abenomics. Abe का, shinzo abe जी का जो टेन्योर था उनको पार्टिकुलरली उनके एग्रेसिव इकोनॉमिक की वजह से, इकोनॉमिक पॉलिसी की वजह से जाना जाएगा, जो कि abenomics कहलाता था, जिसका कि फोकस था economic revival, combined structural reform, monetary monetary easing and fiscal fiscal expansion with goal to increase domestic demands. Thank you for watching our videos. अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। Thank you.